ये वीडियो Kala jadu या फिर अंधविश्वास को प्रोत्साहन नहीं देती। हाय दोस्तों, welcome to Filmy Mohan. दोस्तों, मच अवेटेड मूवी शैतान मैंने देखी आज। जब से ट्रेलर आया था आई वाज वेरी एक्साइटेड और मेरे एक्साइटमेंट का एक ही रीज़न थे, वो थे Madhavan. There is something in his acting. जब आप उनको देखते हैं स्क्रीन पे, उनके अलावा किसी और के ऊपर आपकी नज़र जाती ही नहीं। तो सौ बात की एक बात, Madhavan is the X factor of the movie. लेकिन क्या मूवी में उनका परफॉर्मेंस आइकॉनिक लेवल का है? Unfortunately this has not happened in this movie. क्योंकि मूवी ख़त्म होने के बाद मुझे लगा कि Madhavan is more capable than this. Kala jadu वसीकरण जैसा कॉन्सेप्ट जो मूवी को एक नेचुरल बिल्डअप देती है, एक नेचुरल एक्साइटमेंट आता है ऑडियंस में। आप तुरंत ही स्टोरी के साथ जुड़ जाते हैं जब माधवन की एंट्री होती है। लेकिन इंटरवल के बाद वो जो एक्साइटमेंट था वो कहीं ना कहीं डिप होती है। मतलब हाँ, माधवन का जो कैरेक्टर है वो एक लड़की को अपने वश में कर लेते हैं, जो Ajay devgn और Jyothika जो उनके कैरेक्टर है उनकी बेटी हैं, और जो जो वो बोलते हैं माधवन वो वो लड़की करती है। लेकिन उसके आगे क्या? It feels like a dead end at one point of time. Second half में मूवी का एक्साइटमेंट का लेवल बरकरार रखने के लिए एक चीज़ चाहिए था, वो था आइदर ए बैक स्टोरी और द मोटिव. आखिरकार माधवन ऐसे क्यों कर रहे हैं? ये मोटिव अगर ज़्यादा स्ट्रांग होता तो ऑडियंस मूवी को एक अलग लेवल पे एंजॉय करती। But here the director has failed to sustain and maintain that particular excitement. मुझे मोटिव इतना स्ट्रांग नहीं लगा, हालांकि क्लाइमैक्स काफ़ी सेटिस्फाइंग था, लेकिन जैसा कि मैंने बोला सेकेंड हाफ में थोड़ा सा ट्विस्ट एंड टर्न्स अगर ज़्यादा होते तो और ज़्यादा मज़ा आता। Ajay Devgn as protective father, उन्होंने ऐसे किरदार काफ़ी बार निभाया है और उन्होंने अच्छा काम किया है। Even Jyothika, but the girl who has played their child, जो लड़की होती है जो माधवन के वश में होती है, उन्होंने भी काफ़ी दमदार एक्टिंग किया है, उन्होंने बेहतरीन एक्टिंग किया है। तो अगर आप माधवन के फ़ैन हैं, कौन नहीं है उनके फ़ैन, तो ये वीकेंड आप ये मूवी देख सकते हैं, वन टाइम वॉच है। माधवन की एक्टिंग देखने के लिए तो ये मूवी आप ज़रूर देख सकते हैं। और अगर मूवी आपने देख रखी है तो कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये मूवी कैसी लगी। और अगर आप अभी तक वीडियो में बने रहे हैं तो वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है। तो मिलते हैं अगले रिव्यू के साथ, तब तक Filmy Mohan signing off, tata.